हेलो एनो वेलकम दोस्तों मैं इंजिनियर राजा और मैं आपसे सजेस्स करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और इस तरीका का नया नया वीडियो पार आप रोजाना आज वहाँ प्राणा वाला इडियो इमेल आइडियो में आए तो उसको अब कैसे करेंगे इसका मैं इस वीडियो में कम्प्लेट परसस दिखाने वाला हूँ चलिए वीडियो को सुरू कर लेते हैं आप अपने मुबाइल फोन या लेप्टॉप में को भी ब्रॉज़ाइब करेंगे और उसमें टाइपिंग करेंगे gmail.com और इंटर करेंगे तो आपके सामने में कुछ इस तरीका से इसका यूजर इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा कभी कभी यह होता है कि हम इमेल आइडी बनाते हैं तो उसमें नाम गलत हो जाता है या नाम के साथ में कोई अंक उसका जो भी मेसेज, email, ID या कोई भी कुछ option कोई भीसता है हमको सेंट करता है पुराने वाले email, email में तो नए वाले पाइट उस अब करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा पहले आपको Gmail को open करना पड़ेगा इसके लिए यहां पर पहले वाले जो option देख रहे हैं इस आप किलिक करेंगे और आपका Gmail जो भी होगा Gmail ID उसको open कर लेना है अब जैसे के देखिए मेरा यह email ID open हो चुक है और यहां मेरा जो है यह अमन कुमार के नाम से तो मेरा यह पुराना वाला है मैं चाहता हूं कि यह मेरा जो है ट्रांसफर होके नए वाला में चल रहे है मैं आपना जो पुराना वाला इसमें अब मेरा कोई यह लाट शुका है और यहां आप चाहते हैं कि मेरा जो email है जो पुराना वाला इसमें अब मेरा कोई यह आपको चील टो पड़को क्लिक करते कि आपको यहाप पे श।ूरण falls लिया है जैसे हैं बाप करते हैं तो एक और आपके सामने में नया टेव सालो या ओपन होंके आघाता है यहां आपको घ्रला पर पीम य कर देना है जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो यहांपे आपके सामने एक और प्रॉपन होके आ जाता है यहां पर होगा फर्वार्डरिइंग एर्ड जोगा फिरि enforcement न्योक्त अब अब यहां पे आपको option मिल जाता है आप यहां पर करना क्या है यहां पे आपको जिस भी email ID में आपको पुर्णा वाल जो यह वाला email ID है आपको चाहते हैं कि नया वाले email ID में ट्रांसपर हो चल जाए तो वह email ID को आपको इसमें टाइपिंग करना पड़ेगा जैसे हम चाहते हैं कि मेरा जो यह पुर्णा वाला email ID है यह आरती कुमारी में चल जाए तो हम यह आरती कुमारी के email ID है वह email ID हमको यहां पर डाल देना है या आप जिस भी email ID में अपने पुराने वाले को email ID को भेजना चाहते है जैसे मेसेज, email, video या कुछ भी कोई परसन भेजता है तो वह उसी email ID में आएगा जो email ID आप यहां पर डालेंगे तो चलिए हम यह प्राना वाला है हम आरती कुमारी में वाला email ID है इसमें सेंड कर देता हूँ और मेरा जो यह वाला जो इतना में सभी है सभी इसी में आएगा तो चलिए मैं यह वाला email ID इसमें टाइपिंग कर देता हूँ तो मैं डाल देता हूँ तो यहां पर मैंने इमेल डाल दिया हूँ डालने कर आपको करना कि हैं यहां पर सेंड वाले पर ओके कर देना सेंड वाले पर ओके करते ही यहां पर एक ओप्सन आयाता है कॉनफॉर्म फर्वार्डिंग एड्रेस चलिए हम कॉनफॉर्म कर देते हैं तो आपको करना क्या है य चो chcia जो है कोड़ आया हुआ है नहीं इसके लिए निनाइंप कर लेता है यए मेरे दितम आ पर के तरफ मेरे कोड़ा आ चुका और यहां पर आपका करना क्या कर कर लें इस तर चाब इसको कार लीजिए के करने काईप एसारा कर देना है कर ने यहां पर देखिए भेरिफाइ आर्टी कमारी और यह मेरा इमेल आईडी है तो इस आपको कोड को इसमें पेस्ट करना पड़ेगा तो इसके लिए पहले इसको डिल्ट करके हटा दीजिए और जो भी कोपी किये हैं इसको लाकि इसमें पेस्ट कर दीए यहां पर आ चुका है अब सि जो भी मेल या जो भी इमेज वेडियो या गोई डॉकमेंट जर्ट करेगा तो जो है आपका नएवाले पे आएगा और इसमें आपको कम से कम मॉन मांत का टाम लग जाता है कि यह बहुत बढ़ा सर्वर है और इसमें ट्राउंसफर करने में कुछ टाइम लग जाता है तो इसलिए आपको कुछ व्यट करना पड़ेगा यह बहुत है आपने इमेल आईडि को प्रहाने वाले इमेल आइडि को नवाले इमेल आइडि में आप ट्रांसपर कर सकते हैं और गाज आप यह जो है आइकन जो बना हुआ इसे आइकन पर जाइए और यहां पर देखिए यहां पर डिस्पले नाम तो इसपर मैं पहले वीडियो बना राखा ओँ वह वीडियो का जाल दो हमां जहां से जाने के बाता बहुत ही असानी से देख सकते हैं तो अगर गाज मीरे चैनल पर आप नय को सब्सक्राइब कर लिजिए वीडियो को नया नया वीडियो में पड़ या फ्लोर करते रहता हूं और मेरे वीडियो से आपको जरूर कुछ ना कुछ नोलेज ग्यान होगा